पब्लिक टीवी आपकी आवाज मुरदबाद के सिविल लाइस थाने में भाजपा नेता के साथ अभधरता होने पर साथ ही उने जम कर हंगामा किया आरोप है कि भाजपा नेता के भांजे को थाने में दरोगा और सेपाही ने पट्टे से बीटा था इसकी शिकायत पर ही वो थाने पहुचे थे शुक्रुवार रात विधायक रितिश गुपता के साथ भाजपा पदादीकारी और कारेकर्टा डियाईजी से मिले और उन्होंने आरूपी पुलिस कर्मियों के खलाफ कारवाई की मांग की बंगला गाओं शेप बिहार कलोनी निवासी सोनू सुमन भाजपा के सिविल लाइन्स मंडल अज़क्ष है उन्होंने बताया कि उनका भाज़ा अभिश्यक शर्मा सिविल लाइन्स थाने के सामने सैमसंग मोबाईल सर्विस सेंटर में नौकरी करता है शुकरवार दोपै ठाकुद्वारा छेतर के तीन लोग मोबाईल ठीक कराने पहुँचे थे इसमें एक व्यक्ती खुद को जलापंचाय सदस से भी बता रहा था मोबाईल ठीक कराने को लेकर इन लोगों की करमचारियों से कहा सुनी के बाद मारपीट भी हुई थी सेंटर के करमचारियों ने यूपी 112 पर कॉल कर पुलिस बुला ली पुलिस दोना पक्षों को थाने ले गई इसी दोरान जिगर कलोनी चौकी प्रभारी महिश कुमार सिंग आ गए और वो करमचारियों को देखकर भढ़ा गए दरोगा और सिपाही ने अभिशेक शर्मा, रवी कांत और जबबाद की पट्टे से पटाएगी इसके बाद तीनों को ड्यूटी मुन्शी के पास भीज़ दिया गया तीनों के मोबाइल भी ले लिए आरोप है कि दरोगा बाहर आये और थाने परिसर में ही पेल के नीचे बैठे दूसरे पक्ष के लोगों के पास पहुँच गए सूचना मिलने पर भाजपा नेता सौनू सुमन भी थाने आ गए उन्होंने भाजपा की पिटाई का विरोध किया और पुलिस कर्मियों से पूछ ताश करने लगे आरोप है कि इसी बात पर दरोगा और इंस्पेक्टर भड़क गए भाजपा नेताओं ने आरोप लगाया कि अभद्रता की गई सौनू सुमन ने इस मामले की जानकरी भाजपा के मोबाइल वाट्सअप गुरूप पर शेयर कर दी सूचना मिलने पर भाजपा विधायक रितेश गुपता के साथ महापौर विनोध अगरवाल महानगर अध्यक्ष धर्मिंदर नाथ मिश्रा के साथ अन्य पदादिकारी भी पहुँच गे इसके बाद वो डियाईजी के पास पहुँचे और उन्होंने पूरे प्रकरण की शिकायत की डियाईजी ने आश्वासन दिया की मामले की जाच कर कारवाई की जाएगी सिविलनाइस थाने में मंडला ध्यक्ष सौनू सुमन के साथ अभधिरता की गई थी उनके भाणजे और दो अनलोगों के साथ भी मारपीट कही गई थी सेंटर वालों से उनका कुछ विवाद उसमें हो गया था सेंटर वालों ने 112 पर पुलिस को बला लिया था 112 की पुलिस से दोनों पक्षों को ठाने पे लिया थी थाने पे आने के बाद जो कैम चौकी का चौकी इंचार्ज है महेश कुमा सिंग उसने सेंसंग के जो एंप्लोईस थे उनके साथ अफरादियों जैसा सलूप किया उनके साथ मारे पिटाई करी पट्टों से उनको पिटा गया जो हमारे बंड़ा लज्यक्ष सोनु सुमंजी को इसकी सूचना मिली तो वह थाने पहुचे थाने पहुचने के बाद उन्हों ने पूचा कि यह आपने इन लोग के साथ मारे प्टाई क्यों किये तो चौकी इंचार्ज ने महेश कुमा सिंग ने सोनु सुमंजी के साथ भी बहुत मिजवेव किया गाली गलोच करी और भातियंता पार्टी के लिए अप्शब्दों का प्रयोग किया हमने इसकी शिकायत उचदीकारियों को करी है डियाई जी साथ से समय लेकि हम लोग सब मिलने आयते बिया साहब है मानगा दिक्ष धर्मिनाद मिश्या जी है और बातियंता पार्टी के सब्सक्राइब करता और मंडल अजएक सबस्त हैं मौजूद हैं हमने पूरा प्रक्वन डियाई साथ को बताया है हमने मांग किया है कि स्टॉकी इंचार्च को तुरन सस्पेंड किया जाए और उसके खिलाफ जांच बिठाई और बिना पक्ष सुने पुलिस वालों ने जो सेमसंग के एंप्लॉईस थे उनको अप्रादियों की तरह पीटा उसके पीछे यह भी पताया जा रहा है कि एक बार यह चौकी इंचार्ज मुवाइल सेंटर पे अपना मुवाइल ठीक राने आया था मुवाइल सेंटर वाले कि उसने आज इस घड़ना को अंजाम दिया ऐसे भर्ष्ट पुलिस वाले एकलाफ सक्षक कारवाई होनी चाहिए तो आप आई जी साब के दौरा का अभी अभी साथ किया गया आज रात को यह उन्होंने कारवाई का इसमें हमको आश्वास आश्वासन दिया है और सस्पी स करने अभी साथ आधरा की रही है और यह जी कहना है कि लौनों पच्छों के अंदर सुला भी उल्याता है इसके बाद भी उनके साथ इस तरीकिसे अंघरता की रही है इस समझल में उनके दौरा सुशना दे गए हैं इसकी तत्का ज्याज क्यादिश कर लिए रहे और जाँ म गुसा है भाजबाईयों को किस तरह शांत किया गया क्या आश्वासन देकर क्योंकि उनकी मांग है कि चौके इन चार्ज को हटाने की लगातर में उनको बताया गया है कि जो भी जोशी होगा इसके अंदर पत्काल ही कारवाई की जाएगी और जो जो भी शूशना है वो इन जो रसके अंदर पत्यू का लुवम इन जो नग्यानों को सेना है वितरिका जी